काफी समय से KGF Chapter 2 के Teaser और ट्रेलर का लोगों को बेसब्री से इंतजार था। बार बार इसकी डेट्स में चेंजेस किए जा रहे थे, किसी न किसी कारण से फिल्म का Teaser डिले किया जा रहा था। लेकिन फाइनली कुछ दिन पहले यह डिसाइड किया गया कि यश के बर्थडे पर इसका ट्रेलर रिलीज होगा, यानी कि 8 जनवरी 2021 को। लेकिन इस Teaser को एक दिन पहले ही यूट्यूब पर रिलीज करना पड़ा। क्यों करना पड़ा ये हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं Teaser में क्या है खास। शायद ये पहली ऐसी एक्शन मूवी का Teaser होगा जिसकी शुरुआत और जिसका अंत एक इमोशनल सीन के साथ होता है। KGF फिल्म अपने जबरदस्त एक्शन के लिए जानी जाती है, लेकिन इसके पहले पार्ट की भी बात करें तो मां वाला एंगल इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहा था। बाकी तो यश का स्वैग लोगों पर जादू कर ही रहा था। तो इसके Teaser के शुरू में फिर वही मां वाला एंगल दिखाया जाता है, जिसमें एक वचन की बात होती है और सीन के अंत में इस वचन को निभाने की बात होती है, और बीच में देखने को मिलता है ढेर सारा एक्शन, म्यूजिक और कुछ नए चेहरे। ये नए चेहरे थे संजय दत्त और रवीना टंडन। दोनों एक साथ कई साल बाद किसी फिल्म में नजर आने वाले हैं। फिल्म में दोनों साथ में स्क्रीन शेयर करेंगे या नहीं ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन Teaser में दोनों जरूर नजर आए। इस Teaser को लगभग 17 घंटे में 36 मिलियन व्यूज मिल चुके हैं, जिसके कारण ये तेजी से एक नए रिकॉर्ड की तरफ भी बढ़ रहा है। उम्मीद की जा रही है कि 24 घंटों में ये Teaser कोई ना कोई नया रिकॉर्ड जरूर बना लेगा। अब आते हैं असल मुद्दे पर कि आखिर इस Teaser को एक दिन पहले रिलीज करने की क्या जरूरत पड़ गई। तो इस बात का खुलासा खुद यश ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो के माध्यम से किया है।
Uh, initially, our plan was to release a teaser around 10:18 a.m. tomorrow on Hombale page, but uh, few people uh, have leaked it. I don't know what fun they get. It's okay. It's all part of the game. Uh, all I would want to tell them is get well soon. So uh, we are uh, immediately launching this uh, teaser on Hombale YouTube page around 9:29 p.m. So please do watch it and enjoy. Thank you.
इस वीडियो में उन्होंने बताया है कि इस Teaser को कल यानी आज 8 तारीख को दस बज के अट्ठारह मिनट पर रिलीज किया जाना था, लेकिन कुछ लोगों ने इस Teaser को लीक कर दिया। मुझे नहीं पता उन्हें ऐसा करने में क्या मजा आता है, लेकिन कोई बात नहीं, ये गेम का एक पार्ट है। लीक होने के कारण इस Teaser को हम आज रात नौ बज के उनतीस मिनट पर रिलीज करेंगे। लीक करने वालों से केवल इतना ही कहूंगा, गेट वेल सून। आपको बता दें कि इससे पहले भी पांच आपको बता दें कि इससे पहले 5 जनवरी को भी यश ने एक वीडियो जारी करते हुए अपने जन्मदिन और इस Teaser के बारे में बात की थी और कहा था कि इस बार वो अपना जन्मदिन भीड़ के साथ नहीं मनाएंगे। काफी लोग दूसरे देशों से भी आने वाले हैं, तो उन्हें मैं मैसेज देना चाहता हूं कि इस बार हम गैदरिंग नहीं करेंगे। आप जहां भी हैं वहीं से मुझे अपना आशीर्वाद दें। खैर, अब Teaser रिलीज हो चुका है, लेकिन एक दिन पहले रिलीज किए जाने से यश ज्यादा खुश नहीं दिखे और साथ ही उन्होंने अपनी नाराजगी जताते हुए लीक करने वालों को नसीहत भी दे डाली। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।